Hello everybody, my name is ashwanisharma and this is your daily guidance program 3.0 for SSC JE 2024 prelims preparation. आज पूरे वीक का सबसे इम्पोर्टेंट डे है आप लोगों के लिए। ये टास्क 31 है और आज टास्क 31 में आप जितना आपने अब तक पढ़ा है उस सबको रिवाइज़ करोगे बिल्कुल इस तरह से जैसे कि आपका एग्ज़ाम होने जा रहा है। और एग्ज़ाम से एक दिन पहले जैसे आप प्रिपरेशन करते हो, जैसे आप रिवाइज़ करते हो, पूरा दिन आप उसी तरह से रिवाइज़ करोगे। और उसके बाद आपको फुल टेस्ट अटैम्प्ट करना है अपना, जो कि SSC JE Civil 2024 test series में मिल जाएगा आपको टेक्स्ट बुक की। उसका फुल टेस्ट वन सभी को अटैम्प्ट करना है। और एज़ यूजुअल जैसे आप अपने मार्क्स अपलोड करते हो कम्युनिटी पोस्ट पर, वहाँ पर आपको अपलोड करने हैं अपने मार्क्स। आप इस पैटर्न में ही अपलोड करोगे, जीएस, Reasoning, टेक्निकल, टोटल। क्योंकि आप सभी लोग लगभग सेम टेस्ट ही दे रहे होंगे तो आप रैंक भी अपलोड कर सकते हो। तो ये चा-, ये पांच चीज़ें आपको अपलोड करनी है कम्युनिटी पोस्ट THE CIVIL BANDA channel की। और ये टेस्ट बिल्कुल आपको ऑनेस्टी से देना है और इसी तरह से अटैम्प्ट करना है जैसे कि आपका ये रियल एग्ज़ाम होने जा रहा है। ऑल्दो आपका एग्ज़ाम जून में है, लेकिन अभी से आपको प्रिपेयर रहना है इस एग्ज़ाम के लिए। अभी जनवरी है और जनवरी से ही आप फुल टेस्ट दोगे तो एक बार बार आपको एनालिसिस होता रहेगा, हर वीक आपको एनालिसिस होगा कि कहाँ पर कमी रह गई, पूरे हफ्ते आपने पढ़ने के बाद आपने क्या गेन किया, कितनी इम्प्रूवमेंट हुई आपकी पढ़ाई में, आपकी नॉलेज में, ये आपको फुल टेस्ट देने के बाद ही पता चलेगा। तो आपको बिल्कुल सीरियसली लेना है इस फुल टेस्ट को और अपलोड करने हैं अपने मार्क्स इस पैटर्न में। अभी जैसे कि आप लोगों को पता है, मेरी क्लासरूम ट्रेनिंग चल रही है सीपीडब्ल्यूडी में ही, और वहाँ पर अलग-अलग क्लासेस में कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ नॉलेज दी जाती है। जैसे कि अभी दो तीन दिन पहले एनपीएस के बारे में बताया, न्यू पेंशन सिस्टम के बारे में, प्लस साथ-साथ ये बताया कि सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब में क्या-क्या फ़ायदे हैं। और सभी कुछ तो मैं नहीं बता पाऊँगा, उतना टाइम नहीं है, लेकिन बस इतनी बात समझ लो कि दुनिया में आपका साथ हर कोई छोड़ दे, अगर आप सीपीडब्ल्यूडी में या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब में हो तो सरकार आपका हाथ पकड़ के रखती है, आपका और आप, आपके डिपेंडेंट जो भी है, आपके माता-पिता हैं, आपके छोटे भाई-बहन हैं, हर एक का साथ सरकार देगी। आपको ऐसा महसूस होता है कि मोटिवेशन नहीं मिल रहा है पढ़ाई का या फिर नहीं हो पा रही है पढ़ाई, तो दो चीज़ें हैं। पहला तो ये, आपकी कंसिस्टेंसी बनाने के लिए मैं डेली आपके लिए आपको टास्क देता हूँ, आपको सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि आज मुझे क्या पढ़ना है। सुबह उठना होता है, टास्क अपना देखना होता है और तुरंत से लग जाना होता है। सुबह से लेकर शाम तक आपको ये टास्क कंप्लीट करना होता है।
दूसरी बात, क्या सरकार आपको इतनी सब चीज़ें दे रही है? आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। हमें क्लासरूम में बैठना होता है, जो वो पढ़ा रहे हैं उनको सुनना होता है, थोड़ा समझना होता है। इसमें कोई काम नहीं किया हमने। पर डे के दो हज़ार रुपये वो दे रहे हैं हमें फ्री में, बिल्कुल ये फ्री ही मैं मानूंगा क्योंकि बस क्लास में बैठना है। आपको इतना सब कुछ मिल रहा है। इसके साथ साथ हेल्थ इशू है आपको कोई, या आपके घर पे कोई इशू है, और तो आपका सारा इलाज, आपके सारे टेस्ट, आपके डिपेंडेंट के सारे इलाज बिल्कुल लगभग फ्री ऑफ कॉस्ट पे ही हो जाता है। आपको इतनी सारी चीज़ें मिल रही है ना यहाँ पर। थोड़ा सा आपको अगर जो मोटिवेशन का लगे तो एक बार सर्च कर लेना कि सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब में क्या-क्या पर्क्स आपको मिलने जा रहे हैं। अब अगर सरकार आपको इतना सब कुछ दे रही है तो क्या आप डेली पढ़ाई भी नहीं कर सकते हो सात आठ घंटे? मैं आपको टास्क दे रहा हूँ, लिटरली ये DGP 3.0 चल रहा है, DGP 1.0 भी आया, 2.0 भी आया। मेरा बिल्कुल 0.01% का रोल ये है कि मैं जस्ट टास्क देता हूँ, मैं इसमें कोई पढ़ाता भी नहीं हूँ आपको कोई टॉपिक, मैं जस्ट आपको टास्क देता हूँ और 99.99% आपका ही रोल है इसके अंदर। आपको बस मेहनत करनी है। आपको सिर्फ और सिर्फ ये जो मैं टास्क दे रहा हूँ बिल्कुल ईमानदारी से, शिद्दत से डेली कंप्लीट करना है। अगर पूरे दिन में आप अपना 100% देते हो और टास्क को कंप्लीट करते हो, हर एक दिन आप टास्क को कंप्लीट करते हो, तो कोई नहीं रोक सकता आपके सिलेक्शन में। और वीडियोस में मोटिवेशन ढूंढने की जगह ना अपने एक्शन में मोटिवेशन ढूंढो। आप जब एक्शन लेते हो, जब आपको ऐसा लगे कि कोई मोटिवेशन नहीं है पढ़ने का, पढ़ना स्टार्ट कर दो। जैसे जैसे पढ़ना स्टार्ट करोगे मोटिवेशन अपने आप ही आ जाएगा। ये बिल्कुल फैक्ट है, सबके साथ होता है। मैंने खुद इस चीज़ को एक्सपीरियंस किया है और तभी इतने एग्ज़ाम भी निकाले हैं मैंने। तो जो आपको टास्क मिल रहा है डेली के डेली करते रहो और मैं गारंटी देता हूँ आपको कि आपका सिलेक्शन होगा। पिछले दो प्रोग्राम में भी इसी तरह से बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, बस पढ़ाई आपको करनी पड़ेगी। तो ऑल द बेस्ट आप सभी को आपके फुल टेस्ट के लिए। That's all for this video, thank you.